इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार जानना आप सभी लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और राहुल गांधी के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा हैश टैग we support India. दरअसल दोस्तों पहली बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने मंत्रिमंडल में किया है फेरबदल। बाबुल सुप्रियो का विभाग बदला गया है, केंद्र सरकार को भी दे दी है बड़ी चेतावनी। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने मंत्रिमंडल में फेरबदल कर दिया है। उन्होंने बाबुल सुप्रियो का विभाग बदल दिया है। बाबुल सुप्रियो को पर्यटन विभाग से हटा करके आईटी और नवीकरणीय ऊर्जा विभाग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। इसके साथ ही आप लोगों को यह भी बताते चलें इसके साथ ही यहाँ पर बताते चलें, सीएम ममता बनर्जी ने केंद्र सरकार पर बदले की राजनीति का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि अगर महात्मा गांधी की जयंती पर राजघाट पर विरोध प्रदर्शन करने की अनुमति दी गई तो उनकी पार्टी के लोग राजघाट पर प्रार्थना करेंगे। ममता बनर्जी ने आगे कहा है कि केंद्र को पश्चिम बंगाल की बकाया मनरेगा राशि जारी करनी चाहिए, यह बेहद ही गरीब लोगों को दी जानी है। इसके साथ ही सीएम ममता बनर्जी ने यहाँ पर भतीजे और टीएमसी के नेता अभिषेक बनर्जी को ईडी की ओर से भेजे गए समन की भी निंदा की है और इसे एक युवा नेता को डराने धमकाने की कोशिश बताया है। सीएम ममता बनर्जी ने और केंद्र सरकार को घेरा है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें, सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता प्रशांत भूषण का दावा, वन नेशन वन इलेक्शन का मकसद पांच राज्यों में चुनाव टालना है। सुप्रीम कोर्ट के जाने माने वकील और एक्टिविस्ट प्रशांत भूषण ने मोदी सरकार के वन नेशन वन इलेक्शन के प्लान को लेकर के हमला बोला है। प्रशांत भूषण ने आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार पांच राज्यों में आगामी विधानसभा चुनाव टालने के लिए ही वन नेशन वन इलेक्शन का प्रचार कर रही है। आपको बता दें कि इस साल के अंत में मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना, मिजोरम और छत्तीसगढ़ में विधानसभा का चुनाव होना है। प्रशांत भूषण ने कहा है कि वन नेशन वन इलेक्शन को भारत जैसे संसदीय लोकतंत्र में लागू नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हमारी प्रणाली में कोई सरकार बहुमत खोने पर मध्य अवधि में गिर सकती है और फिर नई सरकार बन सकती है। उन्होंने दावा किया है कि हालांकि अगर एक राष्ट्र एक चुनाव लागू किया जाएगा तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाएगा, जो कि लोकतंत्र के खिलाफ है। इसका मतलब है कि हम लोकतांत्रिक प्रणाली को राष्ट्रपति शासन प्रणाली में बदल रहे हैं, जो कि संसदीय लोकतंत्र का पूरी तरह से उल्लंघन होगा।
सीनियर वकील ने आगे कहा है कि मेरे विचार में मोदी सरकार को इसके बारे में स्पष्ट रूप से पता है और वे यह भी जानते हैं कि राष्ट्रपति के शासन वाली प्रणाली के लिए संविधान में कई संशोधन कराने पड़ेंगे। उन्होंने कहा है कि मौजूदा सरकार के पास राज्यसभा में बहुमत नहीं है। केंद्र सरकार को इन सभी तथ्यों की जानकारी है, लेकिन फिर भी यहाँ पर ध्यान भटकाने की राजनीति की जा रही है। ये यहाँ पर पूरी खबर है। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। घोसी उपचुनाव में हार के बाद बीजेपी पूरी तरह से बैकफुट पर नजर आ रही है। बीजेपी और उसके सहयोगियों ने पूरी ताकत झोंकी घोसी के उपचुनाव में, लेकिन फिर भी जनता ने भाजपा को नकार दिया, जिसके बाद यहां पर ओम प्रकाश राजभर बुरी तरीके से फंसते हुए नजर आ रहे हैं। जी हां दोस्तों, यहां पर माना जा रहा था कि घोसी में जीत के साथ ही बीजेपी यहां पर ओम प्रकाश राजभर और दारा सिंह चौहान को मंत्री का पद दे सकती है, लेकिन अब इन दोनों ही नेताओं का मंत्री पद अटकता हुआ नजर आ रहा है। इसी क्रम में यहाँ पर ओम प्रकाश राजभर ने एक ऐसा दावा कर दिया है जिसके बाद यूपी की सियासत में हड़कंप मच गया है। उन्होंने कहा है कि जल्द ही जेल जाएंगे अखिलेश यादव और शिवपाल यादव। जी हां दोस्तों, सुभाषपा के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर लगातार अपने विवादित बयानों के चलते सुर्खियों में रहते हैं। इसके साथ ही उन्होंने अब एक ऐसा बयान दे दिया है जिसके बाद हड़कंप मचा है। बताते चलें, ओम प्रकाश राजभर ने कहा है कि सपा के अध्यक्ष अखिलेश यादव और प्रोफेसर रामगोपाल यादव और शिवपाल यादव पर लगे तमाम आरोपों की जल्द से जल्द अब जांच की जाएगी और जांच में दोषी पाए जाने के बाद ये लोग जेल जाएंगे। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि ओपी राजभर की तरफ से ये बयान सामने निकल के आया है। इस बीच एक और अपडेट बताते चलें। कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को मिला नोटिस, इंडिया शब्द के बीच में अशोक चक्र दिखाने पर मांगा गया है जवाब। क्या है पूरी खबर बताते चलें। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को ग्वालियर के एक अधिवक्ता ने कानूनी नोटिस भेजा है। उनसे तीन दिन में इंडिया शब्द के बीच में अशोक चक्र दिखाने पर जवाब मांगा गया है। जवाब नहीं मिलने की दशा में अधिवक्ता उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए आगे बढ़ने की बात भी कह रहे हैं। आपको बता दें कि ये नोटिस ग्वालियर की कोर्ट में प्रैक्टिस करने वाले भाजपा के समर्थित अधिवक्ता अवधेश तोमर ने भिजवाया है। दरअसल पिछले दिनों कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने ट्विटर हैंडल पर विपक्षी दलों के समूह इंडिया गठबंधन का एक लोगो अपनी वेबसाइट पर जारी किया था। इसमें अंग्रेजी में इंडिया लिखे शब्दों के बीच में अशोक चक्र को प्रदर्शित किया गया था। भाजपा के समर्थक वकील का कहना है कि कोई भी राजनीतिक दल इस चिन्ह का अपने व्यक्तिगत लोगों पर प्रदर्शन अथवा अन्य कहीं इस्तेमाल नहीं कर सकता। यह राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है। इसको लेकर के भाजपा के पदाधिकारी और वकील अवधेश तोमर ने कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को नोटिस भेज करके तीन दिन में जवाब देने को कहा है। ऐसा नहीं करने पर उन्होंने कानूनी कार्रवाई की बात कही है।
वहीं पूरे मुद्दे पर एक सोशल मीडिया यूजर का कहना है कि इस प्रकार अगर देखा जाए तो भाजपा का चुनाव चिन्ह भी राष्ट्रीय फूल है, तो यहाँ पर कमल को भी भाजपा का चुनाव चिन्ह यहाँ पर छीन लेना चाहिए। ये यहाँ पर पूरी खबर है दोस्तों, आप लोगों की क्या कुछ राय है खबर को लेकर के कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एक और बड़ी अपडेट बताते चलें। चंद्रबाबू नायडू की गिरफ्तारी के विरोध में टीडीपी का भारी विरोध प्रदर्शन, सभी 21 विधायक किए गए हैं नजरबंद। इस वक्त की बड़ी अपडेट आ रही है। आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और टीडीपी के प्रमुख चंद्रबाबू नायडू को सीआईडी ने भ्रष्टाचार के मामले में गिरफ्तार किया है। टीडीपी कार्यकर्ताओं ने आंध्र प्रदेश बंद का ऐलान किया था। भारी पुलिस तैनाती और सीआरपीसी की धारा 144 को यहां पर धता बताते हुए टीडीपी के कार्यकर्ताओं और समर्थकों ने विरोध में आंध्र प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में प्रदर्शन किया है। और वहीं प्रदर्शन के दौरान कई नेताओं और कार्यकर्ताओं को पुलिस हिरासत में लिया गया है, जिनको यहां पर तमाम जगहों पर पुलिस स्टेशनों में ले जाया गया। और वहीं खबर आ रही है कि टीडीपी के 21 विधायकों को भी पुलिस ने नज़रबंद किया है, यानी कि विरोध प्रदर्शन करते हुए यहाँ पर पुलिस ने भी कार्रवाई की है। ये यहाँ पर खबर आई है दोस्तों आंध्र प्रदेश से सामने निकल के। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। जनता ने 2024 में मोदी सरकार की विदाई का रास्ता बनाना शुरू कर दिया है। खड़गे का पीएम मोदी पर हमला। जी हां दोस्तों, खबर बताते चलें, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार के मुद्दे पर मोदी सरकार को घेरा है। कांग्रेस के अध्यक्ष ने यहां पर कहा है कि पीएम मोदी सच्चाई पर पर्दा डालने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं, पर जनता मोदी सरकार के ध्यान भटकाने वाले मुद्दों के बजाय सच सुनना और देखना चाहती है। खड़गे ने कहा है कि अब जब जी ट्वेंटी की बैठक खत्म हो गई है, मोदी सरकार को घरेलू मुद्दों पर अपना ध्यान आकर्षित करना चाहिए। अगस्त में एक आम खाने की थाली का दाम 24 प्रतिशत बढ़ गया है। देश में बेरोजगारी दर 8 प्रतिशत है। युवाओं का भविष्य अंधकारमय है। और इसके साथ ही यहाँ पर कांग्रेस के अध्यक्ष ने भ्रष्टाचार को लेकर के भी मोदी सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने आगे लिखा है कि मोदी सरकार के कुशासन में भ्रष्टाचार की बाढ़ आ गई है। सीएजी की यहाँ पर कई रिपोर्टों में बीजेपी की पोल खोली गई है। जम्मू कश्मीर में तेरह हजार करोड़ का जल जीवन घोटाला सामने आया है, जिसमें एक दलित आईएएस अधिकारी को इसलिए प्रताड़ित किया क्योंकि उन्होंने भ्रष्टाचार उजागर कर दिया। ये यहाँ पर कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने घेरा है केंद्र की मोदी सरकार को। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।